हे हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। यह Rank pushing के एपिसोड नंबर नाइन होने वाला है और मेरा ग्रैंड मास्टर में अभी फाइव स्टार भी लग गए है और इससे आगे अभी मैं और भी ज़्यादा पुश करूंगा यार, और पूरा सीज़न ग्रैंड मास्टर में रहने का ट्राई करूंगा। और मैं बुइया करते करते रीजन पे चल रहा हूँ यार, अगर आप चाहो तो चेक कर सकते हो। इधर रीजन सेलेक्ट करना, विंस करना और सोलो करना, फिर आपको मैं दिख जाऊंगा। अभी 53 में दिखा रहा हूँ मैं, और ये पोजीशन जो है श्योर नहीं रहता, सिक्योर नहीं रहता, मतलब आगे पीछे होता रहता है। तो फिर अगर आप चेक करोगे तो मैं थोड़ा सा आगे भी चला जाऊँगा या फिर नीचे भी उतर सकता हूँ। तो ये पोजीशन जो है चेंज होते रहता है। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा आज का पहला मैच। इसमें मेरे अभी तक एक किल हो गए थे और मेरे को छोड़कर अभी पांच बंदे और बच रहे थे। और इधर एक बंदा जाता हुआ मेरे को दिखा, तो ये बंदा काफ़ी सही लगा मेरे को। मैं गन जैसे ही पकड़ा तो इसने वाल लगा लिया, हालांकि वो दूसरी ओर वाल लगाया लेकिन वाल लगा लिया था। और यहाँ पर मैं एक नेड किया कुक करके, तो बंदा नेड से ही ख़त्म हो गया काफ़ी आसानी से। अब एक बंदा इधर था, इस पर वो मैंने वी एस एस छोड़ दिया। अब ये मेरे को लग रहा था जाएगा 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 करके, तो ये बंदा किल हो ही गया। तो वी एस एस तो लॉन्ग रेंज में मेरे को सबसे बेस्ट गन लगता है सोलो में। स्क्वाड और डुओ में अगर आप चलाओगे तो शायद से आपका किल चोरी हो सकता है, क्योंकि वी एस एस थोड़ा लेट, मतलब तुरंत नहीं मारता बंदों को, थोड़ा लेट से मारता है। तो अगर आपका टीममेट होगा वो फायर कर देगा तो उससे जल्दी मर जाएगा। तो ऐसा अक्सर हो जाता है वी एस एस चलाने इससे स्क्वाड और डुओ में। लेकिन आपको किल चोरी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो फिर बिंदास चलाओ वी एस एस गन, मस्त गन है यार लॉन्ग रेंज के लिए। अब इधर एक बंदा था राइट साइड में, उसको मैंने काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था, लेकिन उसने वाल लगा लिया था। अभी इस टाइम पे मैंने टावर से कूद गया क्योंकि लास्ट के दो बंदे और बच रहे थे और एक का तो लोकेशन मेरे को पता लग ही गया था। अब एक बंदा का लोकेशन मेरे को और नहीं पता था, तो इधर मैं अपने पीछे की ओर देख रहा था और तभी वो बंदा मेरे को इधर की ओर से फायर कर देता है। वो भी वी एस एस ही चला रहा था, लेकिन मेरा हेड लग गया है उसको, तो वो बंदा काफ़ी आसानी से किल हो गया और हेड शॉट के साथ मेरे को किल मिला यार। और वी एस एस से हेड शॉट भी थोड़ा बहुत लग जाता है मेरे से, अब उतना ज़्यादा तो मेरे को हेड मारना आता नहीं है, लेकिन मार लेता हूँ जैसा तैसा करके। तो फिर मैं ज़्यादा हेड भी मारने का भी ट्राई नहीं करता, बॉडी बॉडी शॉट्स मतलब लगता है तो बॉडी शॉट से ही मार देता हूँ यार बंदों को। अब एक लास्ट का बंदा और बच रहा है, उसको मतलब वो वही बंदा था जो राइट साइड में पहले मैं फायर कर रहा था ना, जिस पे वो वाला बंदा बच रहा था। तो मेरे को पता तो था कि वो क्लॉक टावर की ओर होगा और मेरे पास स्कैनर भी था, तो मैंने एक स्कैनर लगा दिया था और स्कैनर में वो बंदा स्कैन भी हो गया था। अब वो वाला बंदा तो इधर आ ही नहीं रहा था, तो मैं इधर टाइम पास करने के लिए इमोटबाजी करने लगा। वैसे जनरली मैं ज़्यादा इमोट दिखाता हूँ नहीं, लेकिन टाइम पास करने के लिए कभी कभी इमोट वगैरह दिखा देता हूँ। और अभी तो लाइक वाइक भी मिल जाता है, ऐसा करके इमोट दिखाता हूँ। तो इधर वो बंदा था, उसको मैंने एक हेड यहाँ पर और लगा दिया था और बॉडी शॉट भी लगा दिया था। तो मेरे को जहाँ तहाँ डाउट था वो बंदा मरे गए करके, तो वो बंदा किल हो ही गया यार वी एस एस से। तो वी एस एस चलाने का यही फ़ायदा है, अगर बंदा जो है कवर में भी चला जाएगा फिर भी आपको किल मिल जाएगा, क्योंकि वी एस एस बाद में भी डैमेज देता है। इसलिए मैं सोलो में वी एस एस ही ज़्यादा चलाता हूँ, मिलता है तो। और इस मैच में भी मेरे को पूरा का पूरा प्लस मिल गया है।
और अगर बात करें हम इस वाले मैच की तो इसमें मेरे अभी तक तीन किल हो गए थे और लास्ट के अभी दो ही बंदे और बच रहे थे, तो उनको ढूंढ कर मेरे को उड़ा के बुइया लेना था। तो इधर मैं जोन की बाहर की ओर मतलब देख रहा था ताकि मेरे पीछे कोई बंदा आकर ना मारे मेरे को करके, लेकिन जैसे ही आगे गया तो एक बंदा मेरे आगे से आ गया और मेरे को काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था। तो मैंने क्रोनो लगाकर उसको उड़ा दिया और इसको हेडशॉट के साथ लग गया यार, क्योंकि थोड़ा बहुत ड्रैग किया था इसलिए हेड लग गया। मैं क्रोनो लेकर तो खेलता हूँ, अगर आप क्रोनो ना मेरे को बेस्ट करेक्टर लगता है सोलो मैच में, मैं सभी स्क्वाड डुओ जब भी खेलता हूँ ना तो मैं हमेशा क्रोनो लेकर ही खेलता हूँ, क्योंकि ये क्रोनो जो करेक्टर है ना आपको ऐसी जगह पे बचा देगा जिस पे मतलब आप दूसरा करेक्टर लेकर खेलोगे ना तो आप उस टाइम पे बचोगे ही नहीं, उस टाइम पे क्रोनो आपको बचा देता है। तो इसलिए मैं क्रोनो लेकर ही खेलता हूँ। और अगर आप टोटली सर्वाइव करके खेलते हो, ज़्यादा बंदों से फाइट ही नहीं लेते हो, तो फिर के करेक्टर से बेस्ट करेक्टर कोई करेक्टर नहीं है, आप के करेक्टर लेकर खेलो अगर टोटली आपको सर्वाइव करना रहता है तो। और मेरे को किल भी करना रहता है यार, वरना मेरा माइनस जाता है। किल नहीं करूँगा ना तो टॉप टू टॉप वन बुइया भी कर लूँगा तो भी मेरे को प्लस नहीं मिलेगा, तो इसलिए मैं किल भी करके खेलता हूँ, तो मैं क्रोनो लेकर ही खेलता हूँ। अगर मैं अगर टोटली सर्वाइव करके खेलता ना तो मैं के करेक्टर ही लेकर खेलता, वो बेस्ट करेक्टर है। तो इधर एक लास्ट का बंदा बचा है, उसको मेरे को अब उड़ाना था, तो इधर मैं थोड़ा सा आगे आया, नेट करूँगा सोच के, तो मेरा नेट से वहाँ तक तो गया तो, लेकिन वो बंदा इधर आगे की ओर आ गया था। तो मेरे पास काफ़ी ज़्यादा नेट था, मतलब ग्यारह बारह नेट थे मेरे पास। तो इस बंदे को मैं नेट से ही उड़ाऊंगा सोच के थोड़ा आगे गया था और इस यहाँ पर मैं नेट करना स्टार्ट कर दिया उसको, मतलब वो एक जगह पे टिकता ही नहीं था यार। तो इधर मेरा नेट जो है थोड़ा बहुत बिगड़ रहा था, क्योंकि वो बंदा अपना जगह जो है लोकेशन जो है चेंज करता रहता था। तो यहाँ पर एक और नेट किया कुक करके, तो वो बंदा किल हो गया था इस टाइम पे, और मैंने काफ़ी ज़्यादा नेट कर दिया था उस पर, तो वो शायद से कंफ्यूज हो गया था। और इसमें भी मेरे को पाँच किल के साथ बुइया मिल चुका था, और पाँच किल था तो पूरा प्लस मिल ही जाएगा मेरे को, इतना पता था। तो वैसा ही हुआ है यार, मेरे को पूरा प्लस मिल गया इसमें छब्बीस प्लस। तो अगर हम बात करें इस वाले मैच की, तो इसमें मेरे अभी तक दो किल हो गए थे और मेरे को छोड़कर अभी तीन बंदे और बच रहे थे। और इसमें मेरे इस इस मैच में मेरा लगने वाला था ग्रैंड मास्टर में फाइव स्टार, मेरे को ओनली तीन प्लस चाहिए था, फिर मेरा ग्रैंड मास्टर मतलब फाइव स्टार लग जाता। तो यहाँ पर एक बंदा मेरे को दिखा, तो इस पर मैंने फायर कर दिया, इसको एक हेड लग गया यार, शायद से इसने इनहेलर लगा लिया था। ये बंदा काफ़ी सही बंदा मेरे को लगा, वरना इतने में ये बंदा किल हो जाया रहता अगर इसने इनहेलर नहीं लगाया होता तो। इतने जल्दी तो मेडिकेट वो कर नहीं सकता, तो वो इनहेलर ही इनहेलर ही लगाया होगा। तो यहाँ पर मैं पूरा का पूरा वेट करने वाला था इस टाइम पे, क्योंकि जोन मेरे पे ही था और मेरे को मैं वीडियो रिकॉर्ड भी कर रहा था यार, तो मतलब फाइव स्टार लगने वाला था, तो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था और मेरे को जैसे तैसे करके इस इस मैच को बुइया निकालना ही था, और इसलिए बुइया निकालता तो अच्छा वाला क्लिप भी बन जाता मेरा फाइव स्टार का। तो इसलिए मैं पूरा का पूरा होल्ड करके खेल रहा था, वेट करके, मेरे को बुइया चाहिए ही चाहिए था इस गेम में। तो यहाँ पर मैं पूरा का पूरा वेट कर रहा था और बंदे मरने का या फिर थोड़ा सा जोन जो है वो छोटा होने का, क्योंकि मैं जोन में ही था और टावर में ही था।
अब ये बंदा जो सामने वाला बंदा था वो इधर उधर काफ़ी देर से थे, मतलब इधर उधर ही कर रहा था। ये देखो जहाँ मतलब अंदर जाता था और फिर से बाहर आ जाता था और फिर से अंदर आता था, तो ये बंदा वैसा ही कर रहा था। अब यहाँ पर मैंने दो लैंड माइन लगाया था टावर में, तो मैं इधर आराम से बैठा हुआ था टावर में। अगर पीछे से कोई बंदा चढ़ेगा भी ना तो मैं वो मैं मेरे लैंड माइन से किल हो जाएगा, क्योंकि मैंने दो दो लैंड माइन लगाया है यहाँ पर। और मैं ऐसा ही खेलता हूँ यार। अगर आप कई लोगों को मैं कमेंट पढ़ा हूँ, मतलब हमेशा मैं कमेंट रीड ही करता हूँ। अभी तो मैं रिप्लाई दे नहीं पा रहा हूँ, पहले तो हर कमेंट का मैं रिप्लाई देता था, चाहे जो भी रिप्लाई दूँ, लेकिन देता था हर कमेंट का। लेकिन अभी गेम कितना ज़्यादा खेलना पड़ता है कि सबका रिप्लाई नहीं दे सकता, और लेकिन सबका मैं कमेंट जो है वो रीड करता ही करता हूँ और सबको हार्ट देता हूँ। जो लाइक होता है ना, मेरे लाइक वाला जो हार्ट होता है वो सबको देता हूँ मैं, मतलब वो दिया तो समझ लो मैंने आपका कमेंट रीड किया है। तो कमेंट किया करो, मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है कमेंट पढ़ के। तो यहाँ पर कई लोग जो है ये यहाँ तक कमेंट करते हैं कि तू नूब है, नूबड़ा है, तेरे को खेलना नहीं आता, ये सब भी कमेंट करते हैं। क्योंकि मैं ऐसा ही खेलता हूँ यार, मतलब पूरा का पूरा वेट करता हूँ और बंदे मरने का, फिर जाके मेरे को बुइया मिल पाता है। तो ऐसा खेलने को अगर आप नूब पंती समझते हो तो समझ लो मैं नूब ही हूँ आपके लिए। तो यहाँ पर मैं पूरा का पूरा वेट करके ही खेलता हूँ, तब जाके मेरे को बुइया मिल पाता है। अब एक बंदा इधर से मेरे पे फ्रीज नेट जो है कर दिया था, तो मैं नीचे नहीं कूदा। कई बंदे यहाँ पर क्या एक गलती कर देते कि यहाँ पर वो टावर से कूद जाते, क्योंकि उस इस पर फ्रीज नेट आया था। तो आपको डरना नहीं है, पैनिक नहीं होना है, आपको यहीं पर रहना है इस सिचुएशन में, क्योंकि फ्रीज नेट ज़्यादा जो है वो डैमेज नहीं करता और आपको मेडिकेट लगाते रहना है। तो यहाँ पर अब लास्ट का दो बंदा बचा था, एक बंदा तो मेरे जस्ट नीचे में ही था। अब इसको जैसे तैसे करके मेरे को पहले उड़ाना था, फिर मेरे को बुइया मिलता। तो फिर मैंने टावर से नीचे कूदा और क्रोनो जलाकर इस पे एम पी फोर्टी पूरा का पूरा स्प्रे कर डाला और ये बंदा आसानी से किल हो गया। अगर इससे मैं फाइट नहीं लिया होता ना पहले, तो मेरे को इस मैच में बुइया मिलना मिलने से रहा था, क्योंकि ये बंदा मेरे को जोन में जाने नहीं देता और ये इससे मेरे फाइट हो, होता रहता ना, तो ये वाला बंदा मतलब हमारे फाइट का मज़े ले जाता। तो आपको फाइट लेना है यार, लेकिन सोच समझ कर फाइट लेना है, सही टाइम का वेट करना है, फिर जाके आपको फाइट लेना है। तो ऐसा नहीं है आप सर्वाइव करते हो और कैंप करते हो तो आप नूब हो, ऐसा नहीं होता यार, क्योंकि रैंक पुश करने वाले अक्सर सर्वाइव ही करके खेलते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप सर्वाइव कर रहे हो तो आप नूब हो, आपको खेलना नहीं आता, लेकिन फाइट लेना है आपको, सही समय का वेट करना है, फिर जाके आपको फाइट लेना है। तो इसमें तो मेरे को फाइनली बुइया मिल चुका था और मेरा फाइव स्टार लगने ही वाला था, क्योंकि मेरा पूरा भरोसा था इसमें मेरे को पूरा प्लस मिल जाएगा करके। तो मेरे को छब्बीस प्लस मिल गए और मेरे को तीन ही प्लस चाहिए था फाइव स्टार के लिए। तो मेरा इस मैच में फाइव स्टार जो है लग चुका है। और इससे आगे अभी मैं और पूरा का पूरा पुश करने वाला, पूरा एंड तक ग्रैंड मास्टर में रहूँगा यार। और अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।